आप सभी ने शाही परिवारों के बारे में तो सुना ही होगा, पर ये शाही परिवार एक समय में अस्तित्व में आए, उसका कारण इनकी अपार संपत्ति का होना था। जब हमारा देश लोकतांत्रिक देश बना, उससे पहले से ही इन राजाओं का गहरा प्रभाव था। लोग इनकी राजशाही की चर्चा किया करते थे, क्योंकि इनके पास कई हजार एकड़ जमीन हुआ करती थी और अपरंपार सोना, चांदी और रतन भी हुआ करते थे। इनकी ये राजशाही पहले से ही मशहूर है। आपको एक और बात बता दें, इनकी खुद की सेना भी हुआ करती थी, जिससे युद्ध भूमि में ये अपने दुश्मनों के छक्के छुड़ा दिया करते थे। इनके ठाट बाट को देखकर ही आप अंदाज़ा लगा सकते हो इनकी राजशाही का। इनका रहन सहन आम लोगों से कहीं अलग होता है, तभी इन्हें शाही परिवार का नाम दिया गया है। भारत के कुछ हिस्सों में ये शाही परिवार आपको आज भी देखने को मिल जाएंगे। ये शाही परिवार पीढ़ी दर पीढ़ी अपना दबदबा बनाए हुए हैं। इन्होंने अपने शाही परिवार की मर्यादा को बरकरार रखा है। आइए आज हम आपको ऐसे ही शाही परिवारों के बारे में बताते हैं। जोधपुर शाही परिवार। ये परिवार देश के सबसे चर्चित शाही परिवारों में से एक माना जाता है। ये राजघराना अपने आप में शाही अंदाज बनाए हुए है। ये राजघराना जोधपुर में स्थित है, इसीलिए इसे जोधपुर घराने का नाम दिया गया है। इस राजघराने के नाम पर अट्ठारह संपत्तियां दर्ज हैं। आपको बता दें, इस घराने के प्रमुख गज सिंह हैं, जिनके पास उम्मेद भवन है। ये दुनिया का सबसे बड़ा निजी घर माना जाता है। इस घर में तीन सौ बयालीस कमरे हैं, इसीलिए अपने आप में ये एक विशाल भवन माना जाता है। सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में जब यहाँ भयंकर अकाल पड़ चुका था, तो यहाँ के लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं बचा था। तब यहाँ के राजा ने इस भवन को तोड़वा दिया था, जिससे कि वहाँ के लोगों को रोजगार मिल सके और वो अपना जीवन गुजार सकें। इस भवन को बेस्ट होटल का अवार्ड भी मिल चुका है। माना जाता है कि जोधपुर की इस फैमिली के पास अपने बनाए हुए कई किले भी हैं। राजकोट royal family. ये परिवार भी शाही परिवारों की लिस्ट में शामिल है। इस royal family के पास अरबों रुपए की प्रॉपर्टी है। इस परिवार का प्रमुख युवराज माधवा को माना जाता है। ये एक बिजनेसमैन भी हैं। इन्होंने राजघराने की परंपराओं के साथ साथ बिजनेस को भी संभाला है। इन्होंने बिजनेस में भी काफ़ी इंटरेस्ट दिखाया है। इन्होंने काफ़ी प्लांट्स भी लगवाए हैं, जैसे बायोफ्यूल, हाइड्रो प्लांट और भी कई तरह के पावर प्लांट्स, जो डेवलपमेंट के क्षेत्र में काफ़ी उपयोगी साबित हुए हैं। करीब सौ करोड़ से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इन्होंने इन प्लांट्स में किया है। और तो और इन्होंने गुजरात में भी ऐसे कई प्लांट्स लगवाने के लिए अमेरिका की एक जानी मानी कंपनी के साथ पार्टनरशिप की है। इनके पास ज़बरदस्त रोल्स रॉयस गाड़ियां भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। बीकानेर शाही परिवार। इस शाही परिवार का जिक्र अपने आप में एक छवि बनाए हुए है। इस घराने की एकमात्र वारिस, जिनका नाम राजश्री कुमारी है, वो बहुत ही अनुभवी रानी हैं। इन्होंने अपने पूर्वजों से राजसी कामकाज में बहुत कुछ सीखा है। इन्हें शूटिंग का काफ़ी शौक है। इनके शूटिंग इंटरेस्ट के कारण इनके रिलेशन कई फिल्मी हस्तियों से भी हैं। इन्होंने फिल्मी क्षेत्र में कई अवार्ड भी जीते हैं, जैसे कि अर्जुन अवार्ड। इसके साथ साथ ये कई चैरिटेबल ट्रस्ट के अध्यक्ष भी हैं।
यहाँ तक कि इनकी खुद की कई संस्थाएं भी हैं और इनके पास एक राजसी होटल भी है। इसे हेरिटेज होटल के नाम से भी जाना जाता है। हालांकि इन्होंने इसका नाम लालगढ़ गढ़ महल रखा है। वडियर royal family, मैसूर में रहने वाली इस royal family का अंदाज भी कुछ अलग है। इस परिवार के प्रमुख युद्धवीर राजकृष्ण दत्ता हैं, जिनकी उम्र कुल तेईस साल है। दस हजार करोड़ रुपए से भी ज़्यादा की प्रॉपर्टी इनके नाम है। इसके साथ साथ कई लग्जरी गाड़ियां भी आपको इनके पास देखने को मिल जाएंगी। इस शाही राजघराने के लोगों के पास कई महंगी गाड़ियां भी हैं और कई महंगी घड़ियां भी हैं, जो बहुत ही कीमती हैं। इनकी कीमत लाखों करोड़ों रुपए में मानी जाती है। इस परिवार के पूर्व मुखिया, जो चार बार मैसूर के सांसद भी रह चुके हैं और सन दो हज़ार चार में मैसूर से चुनाव भी जीता था, वो यहाँ काफ़ी पॉपुलर हैं। ये फैमिली जितनी राजसी फैमिली है, उसके साथ साथ इस शाही फैमिली के राजनीतिक संबंध भी काफ़ी तगड़े हैं। बड़ौदा की royal family, ये फैमिली अपने ठाट बाट की वजह से जानी जाती है। यूँ कहें कि इस फैमिली के ठाट बाट देखकर आपके होश उड़ जाएंगे तो कुछ गलत नहीं होगा। जी हाँ, ये बाकी किसी royal family से बिल्कुल भी कम नहीं है। ये अपने आप में एक बहुत ही जानी मानी फैमिली बताई जाती है। प्रेजेंट में समरजीत सिंह इस राजघराने के प्रमुख हैं और इनका अपना रियल एस्टेट का कारोबार भी है। इसके साथ साथ ये कारोबार और अपने शाही परिवार को भी संभाले हुए हैं। ये राजघराने के साथ साथ बिजनेस में भी अपना अस्तित्व बनाए हुए हैं। यहाँ तक कि इनके क्षेत्र के लोग इन्हें अरबपति के नाम से भी पुकारते हैं। इनके पास छह सौ एकड़ में फैला हुआ एक सौ सतासी कमरों का महल है, जिसका नाम इन्होंने लक्ष्मी निवास रखा है। इन कमरों में सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं। ऐसी सुविधाओं को देखकर आप हैरान हो जाओगे कि कमरों के अंदर इतनी सारी सुविधाएं कैसे हो सकती हैं, पर ये सच है। ऐसी सुविधाओं को देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये शाही परिवार का घर है और इनका रहन सहन आपको इनके राजसी होने का एहसास हर पल दिलाएगा। सन अठारह सौ नब्बे में इस महल को महाराजा सियाजी राव तृतीय ने बनवाया था। अलीसर की royal family, ये राजस्थान में स्थित है। इसे भी शाही राजघरानों की लिस्ट में शामिल किया गया है। इसके मुखिया राजा अभिमन्यु हैं। इन्हें इस क्षेत्र का राजा भी कहा जाता है। इस royal family की जयपुर के रणथंभौर में कई हवेलियां आपको देखने को मिल जाएंगी। यहाँ हर साल इलेक्ट्रॉनिक डांस फेस्टिवल भी आयोजित कराया जाता है, जिसके स्पॉन्सर अभिमन्यु ही हैं। इस परिवार के मुखिया अभिमन्यु के पास उन्नीस सौ तिरेपन की अमेरिका की आर्मी के पास जो जीप थी वो जीप भी है। सिंधिया royal family, ये फैमिली ग्वालियर की सबसे शाही फैमिलीज में से एक है और इतना ही नहीं, ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी शाही फैमिली मानी जाती है। एक आर टी आई रिपोर्ट के मुताबिक ज्योतिरादित्य के पास चौबीस करोड़ के गहने हैं, जो इनके पूर्वजों की निशानियां माने जाते हैं। ज्योतिरादित्य को सिंधिया royal family प्रेजेंट में अपना मुखिया मानते हैं। इस परिवार के मुखिया होने के कारण इन्होंने परिवार के पुश्तैनी जेवरों को संभाल कर रखा है।
ज्योतिरादित्य पहले कांग्रेस पार्टी में हुआ करते थे, हालांकि अब वो बी जे पी से जुड़ गए हैं। ये राजकाज के साथ राजनीति में भी अपना वर्चस्व बनाए हुए हैं और तो और इनके पास पच्चीस से ज़्यादा कंपनीज के शेयर भी हैं, जिससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये बिजनेस में भी कितने आगे हैं। Mewar Rajasthan royal family. Mewar Rajasthan अपने शाही अंदाज के साथ साथ करोड़ों रुपए की लग्जरी गाड़ियों के लिए भी जाना जाता है। ये गाड़ियों के शौकीन माने जाते हैं। प्रेजेंट में शाही घराने के मुखिया अरविंद जी हैं, जिनके पास मर्सिडीज जैसी ना मालूम कितनी गाड़ियां देखने को मिल जाएंगी। इनके पास इनकी पसंद की कई गाड़ियां हैं और ये कहीं भी किसी प्रोग्राम में जाते हैं तो इनकी गाड़ियों को देखकर लोग दीवाने हो जाते हैं। ये अपनी गाड़ियों के लिए खास तौर पर जाने जाते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।